Hi students, good morning, good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? आशा करता है आप लोग अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा से चल रहा होगा। जैसे को आपको पता है, हम लोग का ये ग्रामर सेशन चल रहा है और ग्रामर सेशन में हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें narration, voice, correct tense, preposition, determiners और सेंटेंस करेक्शन भी कंप्लीट हो चुका है। तो ये हमारा जो वीडियोज़ है वह है कंबाइंड सेंटेंस का वीडियो, इसमें भी ऑलरेडी तीन वीडियोज़ हम लोगों ने कंप्लीट कर चुके हैं और ये चौथा वीडियो है not only and but also का। Not only और बट ऑल्सो का प्रयोग कहाँ करेंगे ये आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए, ये भी एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न जो है पूछे जाते हैं इस टॉपिक से, यानी not only और बट ऑल्सो। ये जो है आपको ट्रांसलेशन में भी हेल्प बहुत करता है, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चंस ट्रांसलेशन में भी बहुत पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन तो आपको ट्रांसलेशन में रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग का टॉपिक not only और बट ऑल्सो की तरफ चलते हैं। देखिए, इसका कुछ पॉइंट्स होती है जो आपको समझना ज़रूरी है। Point number one, point number one में ये रहेगा कि आपको ये जो है ये पॉजिटिव सेंटेंस दिया जाता है। क्या दिया जाता है? पॉजिटिव सेंटेंस में दिया जाता है। तो ये दोनों जो सेंटेंस होगा वो पॉजिटिव दिया जाएगा। ये पहला सेंटेंस और दूसरा सेंटेंस, आपको तो पता है कि कंबाइन में दो सेंटेंस दिया जाता है, उसे हम लोग को कंबाइन जोड़ना, जोड़ा दिया जाता है, मतलब उसे जोड़ना पड़ता है। दो सेंटेंस को एक साथ कंबाइन किया जाता है, उसे हम लोग कंबाइन करते हैं ना। तो इसमें not only और बट ऑल्सो का इसको आप आइडेंटिफाई जो कीजिएगा, ये दोनों ही सेंटेंस आपको पॉजिटिव रहेगा, दोनों ही पॉजिटिव रहेगा, मतलब इसमें not word नहीं मिलेगा। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इसमें या तो एक सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट कितना होगा, या तो एक सब्जेक्ट होगा या फिर दो सब्जेक्ट होगा। इसमें दो कंडीशन होता है, या तो सब्जेक्ट एक होगा या दो सब्जेक्ट होगा। अगर सब्जेक्ट एक ही सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट एक ही है, तो इसके बाद आप हेल्पिंग वर्ब लगाइए और उसके बाद not only लगाना है। समझ पा रहे? Not only लगाना है। बट अगर डबल सब्जेक्ट है, अगर सब्जेक्ट डबल है तो आपको सब स्टार्टिंग में ही आपको not only का यूज करना है, not only का यूज करना है। कब? डबल सेंटेंस, मतलब दो सेंटेंस डिफरेंट सेंटेंस, मतलब सब्जेक्ट दिया हुआ तो मतलब दो सब्जेक्ट डिफरेंस हो तो आपको स्टार्टिंग में ही not only का प्रयोग करना है। बट अगर दोनों सब्जेक्ट सेम हो तो स्टार्टिंग में नहीं, पहले सब्जेक्ट लिखना है, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर not only लिखना है। चलिए क्वेश्चन से हम लोग समझेंगे बेहतर। तो क्या दिया हुआ क्वेश्चन में, he is handsome, he is clever. तो देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट ही है, यहाँ पर भी सब्जेक्ट ही है, मतलब दोनों का सब्जेक्ट सेम है, मतलब यहाँ पर सेम ही सब्जेक्ट दिया गया है। जब सब्जेक्ट सेम हो तो हम लोगों को क्या करना चाहिए, देखिए सब्जेक्ट तो लिखेंगे और साथ में हेल्पिंग वर्ब is है तो ये भी लिख ले। तो जब सब्जेक्ट सेम हो तो पहले सब्जेक्ट लिखना है, फिर हेल्पिंग वर्ब लिखना है, फिर लिखना है not only, not only.
Not only लिखने के बाद अब हमें ये देखना है कि ये जो वर्ड है not, he is not only handsome, handsome, अब ये जो ऑलरेडी आ चुका है ही और इज ऑलरेडी एक बार आ जाए तो डबल हम लोग कंबाइन में नहीं लिखते हैं ना। तो not only handsome but also, but also clever, क्या हो जाएगा, बट ऑल्सो क्लेवर। तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर सब्जेक्ट सेम हो तो एक ही लिखेंगे, हेल्पिंग वर्ब भी सेम हो तो एक ही बार लिखेंगे, फिर उसके बाद not only का प्रयोग, फिर ऑब्जेक्ट, फिर से बट ऑल्सो अगेन ऑब्जेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है I have a pen, I have a book. तो क्या लिखेंगे इसका, सब्जेक्ट तो सेम है, यहाँ भी सब्जेक्ट है, यहाँ भी सब्जेक्ट, दोनों जगह आई है, यानी सब्जेक्ट क्या है, सेम है। तो I have, I have not only, not only a pen but also a book, ठीक है। I have not only a pen but also a book, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, Raju has a pen, Raju has a pen, pen होना चाहिए, Raju has a pen, Raju has a pen, Mohan has a pen, मतलब राजू के पास भी पेन है एंड मोहन के पास भी पेन है। तो यहाँ देखिए, यहाँ भी सब्जेक्ट है, यहाँ भी सब्जेक्ट है, यहाँ राजू है और यहाँ मोहन है। सब्जेक्ट क्या है, डिफरेंस है। बट एक चीज़ याद, याद रखिएगा, जब सब्जेक्ट, सब्जेक्ट अगर डिफरेंस हो तो आपको ऑब्जेक्ट सेम मिल जाएगा। अगर सब्जेक्ट डिफरेंस है तो ऑब्जेक्ट सेम मिल जाएगा, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। अगर ऑब्जेक्ट डिफरेंट है तो सब्जेक्ट सेम मिल जाएगा, मतलब अगर दोनों में से कोई ना कोई एक ऐसा होगा कि आपको सेम दिया जाएगा, तो आपको जो दिया जाएगा सेम उसी पर आपको काम करना है। अगर सब्जेक्ट सेम दिया हो तो स्टार्टिंग सब्जेक्ट से करेंगे, अगर ऑब्जेक्ट सेम दिया है तो स्टार्टिंग not only से करेंगे, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट अलग-अलग है, यहाँ राजू है, यहाँ मोहन है, तो सब्जेक्ट क्या है, अलग-अलग है। तो सब्जेक्ट का अलग-अलग होना मतलब स्टार्टिंग किससे करेंगे, not only, not only Raju, not only Raju but also Mohan not only Raju but also Mohan has a pen, has a pen. मतलब सिर्फ राजू के पास ही नहीं बल्कि मोहन के पास भी पेन है, इसका यही मतलब बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं। क्या क्वेश्चन है उस हिसाब से हम लोग करेंगे, है ना। तो क्वेश्चन है ही होना चाहिए यहाँ पर, he, he bought the biscuit, यहाँ H E he, he bought the biscuits, he ate them Malan. ठीक है, तो क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, he bought the biscuits, he ate, he ate them, he ate them, ये नहीं चाहिए, मलान नहीं चाहिए, ही एट देम। ठीक है, चलिए तो इसका आंसर हम लोग करेंगे किस, देखिए सबसे पहले ये देखना है, यहाँ भी ही है और यहाँ भी ही है। जब सब्जेक्ट दोनों तरफ सेम हो तो हम लोग क्या लिखते हैं, ही, ही नॉट ओनली, क्योंकि यहाँ हेल्पिंग वर्ब है नहीं, he not only bought, he not only bought the biscuits, he not only bought the biscuit but also, but also ate them. ठीक है, बट ऑल्सो एट देम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Ram takes tea, he takes coffee. ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा देख लेते हैं, राम है और यहाँ पर भी ही है, यानी दोनों सेम ही सब्जेक्ट है। जब सब्जेक्ट सेम रहे तो हमें क्या करना है, स्टार्टिंग राम से, Ram not only, Ram not only takes tea, Ram not only takes tea but also, Ram not only takes tea but also takes, but also takes coffee. ठीक है, बट ऑल्सो टेक्स कॉफ़ी। चलिए आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, we visited Puri in 2015, we visited Puri in 2016। कहने का मतलब देखिए यहाँ पे जो है सब्जेक्ट सेम है, यहाँ पर सब्जेक्ट सेम है बट ऑब्जेक्ट अलग-अलग है। तो जब ऑब्जेक्ट अलग-अलग रहे तो हम लोग क्या करेंगे, we not only Not only visited, visited Puri, we not only visited, visited Puri, not only, we not only visited uh, visited uh, Puri in 2015, but also 2000 to but also in लिख दीजिए इन 2016, ठीक है, बट ऑल्सो इन 2016, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। She is a beautiful, she is beautiful, she is intelligent. तो इसमें तो कोई देखने के बात ही नहीं है कि आप लोग ऐसे ही आप इसको देख के बना सकते हैं, है ना। तो क्या हो जाएगा, सी, यहाँ पर देखिए दोनों क्या है, सब्जेक्ट इक्वल है। जब सब्जेक्ट इक्वल रहे तो क्या करना है, she is not only, she is not only beautiful, she is not only beautiful but also, she is not only beautiful but also intelligent. She is not only beautiful but also intelligent. He is intelligent, he is wise. तो देखिए दोनों सब्जेक्ट क्या है यहाँ सेम है। जब सब्जेक्ट सेम रहे तो हमें क्या करना है, सी या he is not only intelligent, he is not only intelligent but also wise, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। He is strong and he is wise. तो सेम ही क्वेश्चन है दोनों में। देखिए तो he is not only strong, he is not only strong but also wise, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, और ये आज का सेशन का हम लोग का लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो Rani is beautiful, she is strong. तो क्या हो जाएगा, रानी, क्योंकि सब्जेक्ट क्या है, सेम है। जब सब्जेक्ट सेम है तो क्या लिखेंगे, Rani is not only beautiful, Rani is not only beautiful but also strong. तो आज के लिए हम लोग को सेशन जो है दस तक का सेशन ख़त्म हो गया और ये जो नॉट ओनली और बट ऑल्सो का जो पार्ट है ये यहीं पर ख़त्म होता है। तो I think आप लोगों को ये वीडियो देखकर ज़रूर कुछ न कुछ प्रॉफिट, कुछ न कुछ लाभ मिला होगा और कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you.